साथियों नमस्कार, मैं सुमेर चौधरी एक बार पुनः आप सभी का स्वागत करता हूं आप ही के अपने इस Librarian Guruji प्लेटफॉर्म पर। साथियों, भारत में पुस्तकालयों का ऐतिहासिक विकास नामक टॉपिक के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हम लगा रहे थे। एक क्लास इस टॉपिक पर कल आपकी हो चुकी थी, उम्मीद करता हूं आपने बहुत अच्छे से उसे तैयार कर लिया होगा। आज उसी टॉपिक के ऊपर आपकी दूसरी क्लास है और इस टॉपिक पर एक क्लास और होना बाकी है। उसके बाद नया टॉपिक आपका शुरू हो जाएगा और उस टॉपिक पर फिर जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वो भी हम लगातार करते हुए आगे बढ़ने वाले हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आज की क्लास में भी, आपकी परीक्षा के लिहाज से बहुत महत्व रखेंगे। सभी क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से साथ के साथ तैयार करते जाइएगा। एग्जाम जब देंगे तो उस समय आपको लगेगा कि हाँ सर, ऐसे के ऐसे क्वेश्चन रिपीट हुए हैं हमारी परीक्षा में। चलिएगा देखते हैं, आराम से सोच समझ करके जवाब देना है प्रत्येक क्वेश्चन का। आराम से मैं आपको टाइम दूंगा सोचने और समझने का, जल्दबाजी नहीं करनी है। आराम से क्वेश्चन को पढ़ेंगे, चारों ऑप्शन देखेंगे और उसके बाद जवाब देंगे, कोई जल्दी नहीं है हमें। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, राष्ट्रीय पुस्तकालय की पहली आधिकारिक वेबसाइट कब लॉन्च की गई थी? और वेबसाइट कौन सी थी भाई? www.nlindia.org। NL से है नेशनल लाइब्रेरी इंडिया डॉट ORG। ये पहली आधिकारिक वेबसाइट है। इसे कब लॉन्च किया गया था यह आपको बताना है। मैं आपको पूर्व में भी यह बता चुका हूं कि हम वही क्वेश्चन करेंगे जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यह मान के चलिएगा कि ये क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, यहीं से क्वेश्चन आपको परीक्षा में मिलने वाला है। देखिएगा भाई, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, जनवरी 2000, जनवरी 2001, जनवरी 2002 और जनवरी 2005। पहली आधिकारिक वेबसाइट की बात हो रही है और पहली आधिकारिक वेबसाइट की लॉन्चिंग करी गई थी जनवरी 2002 में। तो याद कर लीजिएगा पहले सवाल का जवाब। आगे से जब भी यह सवाल आपके सामने आए तो उम्मीद करता हूं कि आप गलत नहीं करेंगे। चलिएगा, अगला सवाल आपके सामने है कि भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय कहां स्थित है। शायद यह सवाल कल वाली क्लास में भी आ गया था, कोई बात नहीं, खैर फिर से देख लीजिएगा। राष्ट्रीय पुस्तकालय नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया कहां पर अवस्थित है? आपका जवाब होगा sir national library of India Kolkata में अवस्थित है, जिसकी स्थापना 1948 में हुई थी।
जिसका इतिहास भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था कि 36 के अंदर कलकत्ता वाली थी, इक्यानवे के अंदर आपकी इंपीरियल आई थी, फिर 1902 में दोनों को मिला दिया गया था और फिर इंपीरियल लाइब्रेरी एक्ट भी आपका दो में आ गया था। दोनों को मिला करके तीसरे चरण में हमने नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया को पढ़ा था, 1948 में इसकी स्थापना हमने करी थी। चलिएगा खैर बढ़ते हैं आगे अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय है? पटना हाईकोर्ट 2019 में यह सवाल पूछा जा चुका है। पटना हाईकोर्ट 2019 का सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। निम्नलिखित में से कौन भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय है? नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया आप किसे कहते हैं, कौन सी लाइब्रेरी है भैया? चार ऑप्शन है भाई, पब्लिक लाइब्रेरी अलीपुर कोलकाता, दूसरा ऑप्शन है दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी, तीसरा ऑप्शन है राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन, और चौथा ऑप्शन है आपका documentation research and training centre, जिसे आप डीआरटीसी कहते हैं। तो चार ऑप्शन है। नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया कौन सी है भाई इसमें? तो आपका जवाब होगा सर ए, इसका एकदम परफेक्ट जवाब है पब्लिक लाइब्रेरी। कौन सी भाई? अलीपुर कोलकाता वाली को ही नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया का दर्जा दिया गया है। चलिएगा बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल क्या कहता है? कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी के पहले मालिक कौन थे? पहले मालिक कौन थे? याद करिए कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी और 1836। उस समय मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था कि कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी को जब स्थापित किया गया था तो विशेष रूप से दो व्यक्तियों का योगदान इसमें रहा था। एक व्यक्ति का नाम था आपका द्वारकानाथ टैगोर और दूसरे व्यक्ति का नाम था पीरीचंद मित्रा। दो व्यक्तियों ने विशेष योगदान दिया था। द्वारकानाथ टैगोर तो इसके मालिक बन जाते हैं जब स्थापना हो जाती है तो द्वारकानाथ टैगोर इसके मालिक बन गए, और जो दूसरे व्यक्ति थे पीरीचंद मित्रा इसके पहले Librarian बन जाते हैं। इन्हीं दो व्यक्तियों का विशेष योगदान था। योगदान था, स्थापना हो गई तो ये तो मालिक बन गए द्वारकानाथ टैगोर, तो दूसरे जो थे पीरीचंद मित्रा ये कलकत्ता लाइब्रेरी के पहले Librarian बन जाते हैं। आपको याद होगा उस समय मैंने बताया था कि मालिक बनने का आधार 300 रुपए था। बहुत डिटेल से मैंने क्लास के माध्यम से आपको ये पढ़ा रखा है। चलिएगा खैर बढ़ते हैं आगे। राष्ट्रीय पुस्तकालय, राष्ट्रीय पुस्तकालय कोलकाता में कौन से उल्लेखनीय उपहार संग्रह विषयों के पूरे दायरे को कवर करते हैं? बताइए भाई, बहुत गजब का सवाल है। क्या जवाब होगा इसका? आप कहेंगे सर डी इसका सही जवाब होगा, सर आशुतोष मुखर्जी। बहुत कुछ डोनेट किया है इन्होंने नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया को।
तो ऐसे सवाल आपको परीक्षा में पूछे जाते हैं। महाराष्ट्र सेट 2020 का सवाल था, याद कर लेने हैं ऐसे क्वेश्चन। अगला सवाल बहुत गजब का सवाल है, किस समिति या आयोग ने सिफारिश की थी कि इंपीरियल लाइब्रेरी को कॉपीराइट डिपॉजिटरी लाइब्रेरी घोषित किया जाना चाहिए? याद करिए, समितियां मैंने आपको सारी पढ़ा दी हैं, एक-एक समिति को बहुत डिटेल के साथ पढ़ाया है, कहीं कोई कसर हमने इन समितियों को पढ़ाने में नहीं छोड़ी थी। और आप जाइए वहां रिचे समिति में, और रिचे समिति 26 में मैंने आपको पढ़ाई थी, 1926 में, और 28 में उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट करवाई थी। तो रिचे समिति के लिए आप 1926 को भी याद रखना, बार-बार पूछा जाता है। 1926 और रिचे समिति के नीचे मैंने विशेषता नामक एक हेडिंग डाल के आपको कंप्लीट विशेषताएं उसकी लिखवा रखी है। वहां पर एक विशेषता यह भी है कि रिचे समिति ने यह कहा था कि आपकी इंपीरियल लाइब्रेरी को कॉपीराइट लाइब्रेरी का दर्जा दिया जाना चाहिए। तो यह बात किसने कही है भाई? रिचे समिति 1926 ने कही थी। लगाइए आंसर बी। पढ़ा रखा है मैंने आपको, बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है। देखिएगा, भारत की इंपीरियल लाइब्रेरी या नेशनल लाइब्रेरी की स्वर्ण जयंती वर्ष कब मनाई गई थी, वो वर्ष आपको बताना है, गोल्डन जुबली ईयर का। कब मनाई गई थी भाई स्वर्ण जयंती? स्वर्ण जयंती वर्ष कौन सा था? नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया का, नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया का स्वर्ण जयंती वर्ष कब मनाया गया था भाई? जवाब होगा कि सर उन्नीस सौ तिरपन में। उन्नीस सौ तिरपन में जहां तक मुझे याद आ रहा है ये था शायद 30 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन। ये एग्जैक्ट डेट, महीना और वर्ष है, याद कर लेना भाई। हालांकि आपसे वर्ष ही पूछता है, 30 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन, 30 जनवरी के संदर्भ में यहां ज्यादा पूछता नहीं है, तिरपन याद रखिएगा। चलो जी खैर अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना मुख्य रूप से किसकी पहल पर करी गई थी? याद करो जी, कलकत्ता लाइब्रेरी पढ़ाई थी, ये पूछा जा चुका है एनटीए नेट जून 2020 में, नेट में पूछा गया था ये सवाल। तो कलकत्ता लाइब्रेरी जब पढ़ाई थी, शुरुआत करी थी, तो याद करिए 1935 का वो वर्ष। 1935 में आपके कलकत्ता के टाउन हॉल में, याद करिए वो क्लास जब मैंने आपको या लाइब्रेरी पढ़ाई थी ये कलकत्ता वाली, तो 1935 में कलकत्ता के टाउन हॉल में वहां के निवासियों की एक बैठक होती है। कब होती है? 1935 में। उस बैठक में कलकत्ता के बहुत से लोग उपस्थित थे और वहां पर एक व्यक्ति थे, कहां गए भाई वो स्टोकलर, ये रहे।
स्टोकलर। ये एक व्यक्ति थे वहाँ जे एच स्टोकलर। तो इन्होंने ये कहा कि भाई कलकत्ता के अंदर भी एक पब्लिक लाइब्रेरी होनी चाहिए ताकि वहाँ पर लोग बैठ करके अध्ययन कर सकें। ये पहल करी थी जे एच स्टोकलर साहब ने। और इस पहल को कब किया गया? 1935 में। और अगले ही वर्ष उन्नीस सौ सॉरी 1835 है भैया, याद रखिएगा, 1835 और फिर 1836 के अंदर कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना कर दी जाती है। और फिर बाद में स्थापना में दो व्यक्तियों का विशेष योगदान रहा था, बता ही चुका हूँ मैं, द्वारकानाथ टैगोर और पीरीचंद मित्रा। द्वारकानाथ टैगोर इसके पहले मालिक बन जाते हैं तीन सौ रुपए के आधार पे, और पीरीचंद मित्रा जो है वो इसके पहले Librarian बन जाते हैं। ध्यान रखा करो भाई, मेरे मुँह से कभी-कभी 1800 के स्थान पे 1900 निकल जाता है, है ना, तो भावनाओं में बह जाता हूँ, थोड़ा सा आप भी इन चीजों का ख्याल रखा करो। 1836 है भाई ये, है ना, 1835 में वो बैठक हुई थी और उसी के अंदर जे एच स्टोकलर ने ये पहल करी थी कलकत्ता लाइब्रेरी की, फिर अगले साल इसकी स्थापना हो गई थी। चलो जी खैर, अगला सवाल देखते हैं। इंडियन लाइब्रेरी रिव्यू किसका ब्लॉग है? एमपीपीएससी 2018, केवीएस 2018, इसलिए आपके लिए भी यह सवाल बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। भाई बताइए, इंडियन लाइब्रेरी रिव्यू किसका ब्लॉग है? अब ये सीधे फैक्ट हैं, इनमें कोई कंसेप्ट वाली बात नहीं है, डायरेक्ट याद करने हैं ये तो। तो आप कहेंगे sir national library of India जो कहां है, कोलकाता में है, उसी का ये क्या है, एक ब्लॉग है। चलिएगा अगला सवाल क्या कहता है आपका, देखते हैं। कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी के पहले Librarian कौन थे? अभी हम बात कर चुके हैं कि दो व्यक्ति थे, द्वारकानाथ टैगोर तीन सौ रुपए के आधार पर मालिक बन जाते हैं और जो दूसरे बच गए पीरीचंद मित्रा, ये इसके पहले Librarian बन जाते हैं। तो जवाब क्या होगा भाई? पीरीचंद मित्रा इसके पहले Librarian बन जाते हैं। सवाल बहुत बार पूछे जा चुके हैं भैया से। आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं क्या कहता है। आजादी से पहले नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया जो कहां है, कोलकाता में है, इसको किस नाम से जाना जाता था? दिल्ली यूनिवर्सिटी में एमएलआईएस का एंट्रेंस एग्जाम हुआ था 2020 में, वहाँ पर यह सवाल पूछ लिया गया था। तो बताइए भाई, नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया को आजादी से पहले किस नाम से जाना जाता था? आजादी से पहले 1947 से पहले की बात है, तो तब जाना जाता था इंपीरियल लाइब्रेरी के नाम से। इंपीरियल लाइब्रेरी की स्थापना की बात करें तो आपको अठारह सौ इक्यानवे बताना है। अठारह सौ इक्यानवे यदि ऑप्शन में नहीं हो तो फिर आपको 1902 बताना है, क्योंकि इंपीरियल लाइब्रेरी एक्ट जो था 1902 में आया था, इसलिए उस एक्ट की वजह से इसका वर्ष कई बार 1902 भी मानता है। चलिएगा खैर, बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला सवाल क्या कहता है। रामपुर रज्जा लाइब्रेरी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? रामपुर रज्जा लाइब्रेरी, बहुत डिटेल से मैंने आपको पढ़ा रखी है। रामपुर, ये राम का नाम आ रहा है, याद करिए मैंने बताया था आपको, कुछ जुगाड़ बताए थे ऐसे। राम का नाम आ रहा था, खुदा का नाम आ रहा था, सरस्वती का नाम आ रहा था, ऐसे आ रहे थे ना। तो ऐसे नाम आ रहे थे तो वो क्या थे? राष्ट्रीय महत्व के संस्थान भी घोषित कर दिए गए थे। तो ये वही है रामपुर रज्जा। और रामपुर आपका पड़ता है कहां पर भाई? यूपी अर्थात उत्तर प्रदेश में। तो रामपुर रज्जा लाइब्रेरी की स्थापना 1774 में हो जाती है और बाद में फिर 1975 में इसे राष्ट्रीय महत्व का संस्थान भी घोषित कर दिया जाता है। तो आपसे क्या पूछ रहा है इसमें? स्थापना का वर्ष पूछ रहा है। तो स्थापना का वर्ष 1774 होने वाला है। रामपुर यूपी में पड़ता है भाई। और फिर 1975 में इसे राष्ट्रीय महत्व का संस्थान भी घोषित कर दिया जाता है। तो ये बातें हैं, साथ साथ आप देखते चलेंगे तो शायद फैक्ट आपके ताजा हो जाएंगे। चलो जी अगला सवाल देखिएगा क्या कहता है। भारत सरकार ने संसद में अधिनियम पारित करके रामपुर रज्जा लाइब्रेरी का अधिग्रहण किया। अभी हमने बात करी कि 1774 में रामपुर रज्जा की स्थापना हो गई थी, स्थापना 1774 में हो गई थी। उसके बाद हमने बात करी 1975 की, तो 1975 में अधिग्रहण कर लिया भारत सरकार ने और 1975 में ही इसे राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित कर दिया जाता है। तो दोनों चीजों के लिए आप 1975 याद रखेंगे। कहां गया भाई 1975? ये रहा ऑप्शन नंबर ए। साथियों मैं ये चाहता हूं कि कम से कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा तथ्य उपलब्ध करवा सकूं, नहीं तो मैं भी लोगों के जैसे कर सकता था कि एक क्लास में 8-10 क्वेश्चन लेके आता और फिर इधर उधर की बातें करके एड वेड कर करा के आपका आधा से पौन घंटा यही खराब कर देता। लेकिन मेरा ऐसा कोई टारगेट नहीं है। और दूसरी बात है, मैं जो एग्जाम के लायक क्वेश्चन है वही क्वेश्चन आपको करवा रहा हूं, मास्टरगिरी नहीं दिखा रहा हूं। अगर मास्टरगिरी दिखानी होती तो मैं ऐसे ऐसे क्वेश्चन लेके आता जिनमें आपको हवा भी नहीं लिखती। वो बात अलग है कि उनका एग्जाम से कोई खास लेना देना हर बार होता नहीं है, लेकिन आप लोग ये जरूर सोचते कि बोले गुरुजी तो बहुत तगड़ा क्वेश्चन करा रहे हैं और ऐसे क्वेश्चन तो हमने पढ़े ही नहीं है, क्या पता सिलेक्शन मेरा होगा कि नहीं होगा, भाग दौड़ के फटाफट इनका कोर्स खरीद लो। ऐसा मेरा कोई इंटेंशन नहीं है। अगर ऐसा होता तो मैं भी उसी प्रकार के क्वेश्चन यहां लेके आता जो दुनिया करती है, सभी टीचर करते हैं, क्लास से ज्यादा ऐड करते हैं। तो मैं कम से कम कोशिश करता हूं इन सब चीजों की। खैर चलिएगा, बढ़ते हैं आगे सवाल पे। वैसे मैं वही सवाल करवाऊंगा जो आपकी परीक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण है, वही सवाल हम करेंगे, भले ही वो इजी हो या जटिल हो।
अगला सवाल क्या कहता है देखिएगा भाई, खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी कहां स्थित है? राम, खुदा, सरस्वती, ये राष्ट्रीय महत्व वाले हैं बेटा जी। मैंने कहा था देवी देवताओं के लिए नाम आएंगे ना तो ये राष्ट्रीय महत्व के संस्थानों के लिए है, तो याद कर लेना इनको। ये खुदा बख्श वाली भी क्या है, राष्ट्रीय महत्व की लाइब्रेरी है। तो खुदा बख्श ये कहां थी भाई? पटना। और पटना कहां पड़ता है? बिहार में। खुदा बख्श बक्सा था अठारह सौ इक्यानवे में। नब्बे क्यों लिख रहा है भाई, तू क्या चाहता है? अठारह सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना होती है। तो ये भी आपको याद रखना है कहां पर स्थित है भाई, पटना बिहार में। अठारह सौ इक्यानवे में स्थापना और उन्नीस सौ उनहत्तर में इसे राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित कर दिया जाता है। तो चाहो तो आप उन्नीस सौ उनहत्तर भी याद कर लीजिएगा, हालांकि अठारह सौ इक्यानवे आपको आवश्यक रूप से याद करना ही करना है। देखिएगा सवाल कितना महत्वपूर्ण है, कितनी बार आ चुका है। सीसीआरएस 2019, दिल्ली यूनिवर्सिटी का एमएलआईएस का एंट्रेंस पेपर हुआ उसमें पूछा जा चुका है। फिर जेकेएसएसबी 2017 में भी पूछा जा चुका है, पटना हाईकोर्ट 2019 में भी पूछा जा चुका है। इनके अलावा भी बहुत बार पूछा जा चुका है। अब सारे के सारे यहां तो हम लिख नहीं सकते ना, सभी चीजें तो नहीं बता सकते, ऐसे तो बोर्ड इन्हीं से बच जाएगा फिर। लेकिन सवाल ये सिर्फ दिखाने का उद्देश्य यही है कि आपको पता लगे कि सवाल कितना महत्वपूर्ण है और ऐसे सवाल परीक्षा में पूछे जा रहे हैं, तो याद कर लेना है, बार बार रिपीट होते हैं Library science के सवाल। चलिएगा अगला सवाल देखते हैं क्या कहता है। खुदाबख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी पटना को अक्टूबर, अक्टूबर वर्ष में जनता के लिए खोला गया था। जनता के लिए देखो जी, खुदाबख्श लाइब्रेरी है अठारह सौ इक्यानवे इसकी स्थापना हो जाती है और महीना भी अगर देखें तो यह था जनवरी का महीना था, जनवरी अठारह सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना हो जाती है। लेकिन इसे जनता के लिए देखो खोल तो दिया गया था अठारह सौ इक्यानवे में ही, वर्ष अगर पूछे तो वही अठारह सौ इक्यानवे आना है, लेकिन महीना भी अगर आपको बताना पड़े तो दसवां महीना था और दसवां महीना होता है ओसीटी अक्टूबर। तो अक्टूबर अठारह सौ इक्यानवे में जनता के लिए खोल दिया गया था। हालांकि अक्टूबर यहां नहीं पूछा है तो आपका जवाब सीधा अठारह सौ इक्यानवे ही होगा। अठारह सौ इक्यानवे में ही स्थापना, हालांकि वो जनवरी में हो गई थी, और अठारह सौ इक्यानवे में ही अक्टूबर के महीने में इसे आम जनता के लिए खोल दिया गया था। और फिर उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर इसे क्या कर दिया गया था, राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित कर दिया गया था। ये सारे तथ्य आपको याद कर लेने हैं बेटा जी। सरस्वती महल पुस्तकालय कहां पर स्थित है, बताना है आपको कि सरस्वती महल लाइब्रेरी कहां पर स्थित है। भैया जी देखिएगा, सरस्वती महल लाइब्रेरी तंजोर तमिलनाडु में अवस्थित है। तंजोर के एक महाराजा हुआ करते थे और मराठा महाराजा हुआ करते थे जिनका नाम था सैफोरजी। तो सैफोरजी जो मराठा महाराजा थे उन्हीं के नाम पर सरस्वती महल लाइब्रेरी की स्थापना कर दी जाती है और सरस्वती महल लाइब्रेरी की स्थापना करी गई थी 1918 में। 1918 में सरस्वती महल लाइब्रेरी की स्थापना तंजोर, और तंजोर पड़ता है आपका तमिलनाडु में, तो वहां पर इसकी स्थापना करी जाती है। चलिएगा, खैर विश्व पुस्तकालय के बारे में इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका द्वारा किए गए एक अध्ययन में भारत में सबसे उल्लेखनीय पुस्तकालय के रूप में किस पुस्तकालय को पुरस्कृत किया है? मतलब रिमार्केबल लाइब्रेरी के रूप में किस लाइब्रेरी को पुरस्कृत किया गया है, यह आपको बताना है। साथियों, रिमार्केबल लाइब्रेरी के रूप में सरस्वती महल लाइब्रेरी को पुरस्कृत किया गया है। सरस्वती महल लाइब्रेरी ये वही है, ये वही है जिसकी स्थापना 1918 में हुई थी। देखो जी, फिर से सरस्वती का मैंने कहा था ना, देवी देवताओं के ये नाम आ जाएं, है ना, खुदा, राम, सरस्वती, ये जैसे ऐसे नाम आ जाएं तो ये क्या है भाई, राष्ट्रीय महत्व के संस्थान भी है। अब स्थापना का वर्ष पूछे तो 1918 बताएंगे ही बताएंगे। और आपको अगर याद करना हो तो आप ये वर्ष एक और याद कर लेना इसके लिए उन्नीस सौ तिरासी ऑब्लिक उन्नीस सौ छियासी। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सैफोरजी सरस्वती महल लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी तो 1918 बताएंगे। आपसे पूछ लिया जाए कि इसे राष्ट्रीय महत्व का संस्थान कब घोषित किया गया था तो उन्नीस सौ तिरासी बताएंगे। हालांकि कुछ बुक्स में राष्ट्रीय महत्व का संस्थान का जो वर्ष है 1986 भी बताया गया है। तो मैं दोनों चीजें आपको लिखवा देता हूं, ऑप्शन में दोनों में से एक ही मिलने वाली है। सारी चीजें साथ साथ याद करते जाइएगा, बहुत सारे तथ्य हैं और ये आपके ताजा हो जाएंगे सबके सब। किस लाइब्रेरी का नाम मराठा राजा के नाम पर रखा गया था? अभी हमने बात करी थी ना, तंजोर के महाराजा थे, मराठा महाराजा थे सैफोरजी, और उन्हीं के नाम पे इसका नाम सैफोरजी सरस्वती महल लाइब्रेरी रखा गया था। 1918, 1983, 1986, ये सब के सब इसके संदर्भ में आपको याद कर लेने हैं भाई। चलिएगा, बढ़ते हैं आगे। हरे कृष्णा महताब राज्य, देखो कृष्ण जी आ गए हैं फिर से, ये भी राष्ट्रीय महत्व का संस्थान आ गया है। अब आपको ये भी याद कर लेनी है दोनों चीजें, स्थापना का वर्ष भी याद होना चाहिए और आपको जो ये राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया है वो वाला वर्ष भी याद कर लेना है। खैर यहां तो कुछ और ही पूछ रहा है। हरे कृष्णा महताब जो राज्य पुस्तकालय है वो कहां है? हरे कृष्णा भुवनेश्वर उड़ीसा में तो ये स्थित है। हरे कृष्णा गुणसठ बोले ना, तो गुणसठ में इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनसठ में तो इसकी स्थापना हुई थी। हरे कृष्णा उनसठ नहीं तो बोले बहुत सतासी तो है ना, तो उन्नीस सौ सत्यासी में इसे राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दे दिया गया था, उन्नीस सौ सत्यासी। तो इसके लिए दोनों आपको वर्ष याद कर लेने हैं, उन्नीस सौ उनसठ भी और उन्नीस सौ सत्यासी भी। कहां पर अवस्थित है? भुवनेश्वर उड़ीसा में है। तो ऐसे सबके सब तथ्य आप साथ के साथ याद करते जाएंगे, फटाफट याद करते जाएंगे। हम फटाफट क्वेश्चन देखते हुए चल रहे हैं। किस लाइब्रेरी का नाम बदलकर उड़ीसा के पहले मुख्यमंत्री के नाम पर रखा गया था? और उड़ीसा के पहले मुख्यमंत्री का नाम था हरे कृष्णा। तो ये रहा हरे कृष्णा महताब स्टेट लाइब्रेरी। कब स्थापना हुई थी भाई? उन्नीस सौ उनसठ में। राष्ट्रीय महत्व का दर्जा कब दिया गया था? आप कहेंगे सर उन्नीस सौ सत्यासी में इसे राष्ट्रीय महत्व का दर्जा भी दे दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं और बात करते हैं दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी की। दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी कहां है? दिल्ली में है, ठीक है। स्थापना के लिए वित्तीय और तकनीकी सहायता किसने प्रदान करी थी? दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी की बात हो रही है। याद करिए, पढ़ाया था मैंने, दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी ये वही है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। याद करवाया था उन्नीस सौ इक्यासी का वर्ष भी, इक्यासी में इसे डिपॉजिटरी लाइब्रेरी का दर्जा मिल गया था। इक्यासी के बाद मैंने फिर एक और चीज याद करवाई थी उन्नीस सौ चौरानवे, चौरानवे के अंदर एडीबी, एशियाई डेवलपमेंट बैंक के प्रकाशनों के लिए भी इसे डिपॉजिटरी लाइब्रेरी का दर्जा दे दिया गया था। बहुत सी चीजें मैंने आपको याद करवाई है जब ये पढ़ाया था। सारी चीजें याद होनी चाहिए आपको। जैसे मेरे मुंह से ये सबके सब वर्ष निकलते हैं ना, वैसे आपके मुंह से धड़ाधड़ बाहर आने चाहिए। और मैंने तो तरीके से पढ़ाया है यार आपको। तो दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी दिल्ली में है और यूनेस्को के सहयोग से इसकी स्थापना हुई थी। तो ये रहा United Nation Education Scientific and Cultural Organisation, U N E S C और ओ, अर्थात यूनेस्को। तो यूनेस्को और भारत सरकार दोनों ने मिलकर के पायलट परियोजना के रूप में इसे चलाया था, स्थापना करी थी। कब करी थी? आप कहेंगे सर उन्नीस सौ इक्यावन में करी थी। डिपॉजिटरी लाइब्रेरी कब घोषित किया गया? उन्नीस सौ इक्यासी में। कौन से एक्ट के तहत? जो डिलीवरी ऑफ न्यूज़पेपर एक्ट था, कब आया था? उन्नीस सौ चौवन में। उस एक्ट के तहत इक्यासी में इसे डिपॉजिटरी लाइब्रेरी का दर्जा मिल गया। और फिर एशियाई डेवलपमेंट बैंक के जो प्रकाशन है उनके लिए भी डिपॉजिटरी लाइब्रेरी बना दी जाती है इसे उन्नीस सौ चौरानवे में। ये सब चीजें आपको ऐसे के ऐसे याद होनी चाहिए, तब आएगा आनंद एग्जाम देने का। देखिएगा अगला सवाल क्या कहता है, दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी पायलट परियोजना प्रायोजित है। हाँ जी बिल्कुल, अभी बात कर चुके हैं, यूनेस्को और भारत सरकार दोनों ने मिलकर के इसे बनाया था, तैयार किया था। तो जवाब होगा यूनेस्को और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार। सारी चीजें याद कर लेनी है, कुछ भी नहीं छोड़ना है।
क्या कहता है अगला सवाल? दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना, हाँ जी बात कर चुके हैं हम, उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापना इसकी हो गई थी, इक्यासी में डिपॉजिट लाइब्रेरी बन गई, चौरानवे में उनके लिए बन गई थी। बहुत सी चीजें मैंने आपको इसके लिए लिखा रखी है, आ रखा है क्वेश्चन डी ट्रिपल एस बी दो हजार उन्नीस में। दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी का उद्घाटन हाँ जी किसने किया था? आप कहेंगे सर नेहरू जी ने किया था। कहां गए नेहरू जी? ये रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये सब के सब फैक्ट बिना ऑप्शन देके आने चाहिए, इतने गजब के सवाल है और आप देख ही रहे हैं ना, सब के सब सवाल कहीं ना कहीं किसी ना किसी परीक्षा में आए हुए हैं, भले ही मैंने यहां लिखा हो या ना लिखा हो, सब के सब सवाल आ रखे हैं भाई, और आए हुए सवाल है इसलिए फिर से आने की पूरी पूरी संभावना रहती है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी का उद्घाटन किया था, ये याद रखनी है ये सारी चीजें। अगला सवाल देखते हैं, क्या कहता है आपका अगला सवाल? दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी किसके अधीन काम करती है? दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी किसके अधीन कार्य करती है? आपका जवाब होगा सर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत कार्य करती है, संस्कृति मंत्रालय के अधीन रह करके ये कार्य करती है। बहुत अच्छा सवाल है, सीधे सीधे फैक्ट है, याद कर लेने हैं। बता चुका हूं उन्नीस सौ चौरानवे में एशियाई डेवलपमेंट बैंक, जिसे आप शॉर्ट में एडीबी कहते हैं, एशियाई डेवलपमेंट बैंक एडीबी ये रहा, के प्रकाशनों के लिए एक डिपॉजिटरी लाइब्रेरी के रूप में नामित किया गया उन्नीस सौ चौरानवे में। बताया था ना उन्नीस सौ चौरानवे में, इक्यासी के अंदर तो अरे यार उन्नीस सौ के स्थान पे बार बार अठारह सौ क्यों निकलता है? तो उन्नीस सौ इक्यासी के अंदर तो इसे डिपॉजिटरी लाइब्रेरी बनाया गया, इक्यावन में स्थापना हुई, और फिर उन्नीस सौ चौरानवे में एडीबी के पब्लिकेशंस के लिए इसे डिपॉजिटरी लाइब्रेरी का दर्जा दिया गया था। तो चौरानवे में दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी कहां है भाई? ये रहा दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी डीपीएल। अगला सवाल देखिएगा क्या कहता है, पुस्तकों पुस्तकों और समाचार पत्रों के वितरण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी को डिपॉजिटरी लाइब्रेरी के रूप में जोड़ा गया था। बताइए भाई, पुस्तकों और समाचार पत्रों के वितरण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी को डिपॉजिटरी लाइब्रेरी, अभी बता ही चुका हूं ना, डिपॉजिटरी लाइब्रेरी की तो बात कर रहा है, डिपॉजिटरी लाइब्रेरी उन्नीस सौ इक्यासी कहां गया भाई? सी इसका सही जवाब होगा। ऐसे सभी फैक्ट आपको याद कर लेने हैं, कहीं पर भी समस्या नहीं आएगी, ये तय मान के चलिएगा। टॉपिक के सभी क्वेश्चन हम शामिल करेंगे, भले ही वो इजी हो या फिर जटिल हो। परीक्षा में सभी प्रकार के क्वेश्चन होते हैं, इजी सवाल भी उसी सेम नंबर का होता है, जबकि जटिल सवाल होता है वो भी उतने ही नंबर का होता है। तो इजी सवाल गलत हो जाएगा तो भी उतने ही नंबर लेके जाएगा, जटिल सवाल गलत होगा तो भी उतने ही नंबर लेके जाएगा। इसलिए इजी हो भले ही जटिल हो, हमें सबके सब याद करने हैं।
भारतीय राष्ट्रीय पुस्तकालय को संघ सूची के किस अनुच्छेद और अनुसूची के तहत राष्ट्रीय महत्व के संस्थान का विशेष दर्जा दिया गया है? बताइए भाई। नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया की बात कर रहा है और नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया के लिए मैंने आपको बताया था आर्टिकल बासठ, अनुच्छेद बासठ और अनुसूची सात। याद करिए तीसरा चरण नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया का तीसरा चरण। पहले चरण में हमने कलकत्ता लाइब्रेरी 1836 को पढ़ा, दूसरे चरण में हमने इंपीरियल लाइब्रेरी अठारह सौ इक्यानवे या 1902 को पढ़ा और तीसरे चरण में हमने 1948 नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया को पढ़ा था। और इस तीसरे चरण में मैंने आपको लिखवाया था आपका आर्टिकल बासठ और आपकी शेड्यूल जो है वो सात, अर्थात अनुच्छेद बासठ और अनुसूची सातवीं लिखवाया था। बहुत अच्छे से वहां आपको तैयार करवाया था। पटना हाईकोर्ट 2019 में यह सवाल भी आपका पूछा गया था। ये सब हम देख ही चुके हैं, उन्नीस सौ चौवन इसका आंसर था ही। ऐसे ही सवाल मैं रोज आपके लिए लेके आऊंगा। बस आपसे उम्मीद यही रखूंगा कि आप इन सभी क्लासों को साथ-साथ तैयार करते जाएंगे, ऐसे नहीं छोड़ेंगे कि हाँ एग्जाम के टाइम पे देख लेंगे। आज तक तो ऐसा हुआ नहीं है, हम सिर्फ सोचते हैं कि बाद में कर लेंगे और ये बाद कभी नहीं आया है। वैकेंसी निकल जाती है और फिर अगली वैकेंसी आती है तो हम फिर से तैयारी शुरू कर देते हैं। तो ये गलती बच्चों अब नहीं करनी है। अब कोशिश करिएगा कि इसी वैकेंसी में आपका सिलेक्शन हो जाए, नहीं तो ये लोग जो ताने मार रहे हैं ये ज्यादा मारेंगे, आपके पास इनको जवाब देने के लिए शब्द तक नहीं रहेंगे। तो ये उलझने हैं दिन प्रतिदिन बढ़ती जाएंगी और जो रिलेटिव हैं वो भी दिन दिन आपको ताने मारते रहेंगे। आप कहीं भी किसी फंक्शन में भी जाएंगे, उनको मालूम है कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, आप अभी तैयारी कर रहे हैं, फिर भी वो आपसे पूछेंगे क्या कर रहा है, उसे पता है कि क्या कर रहा है, फिर भी आपसे जरूर पूछेंगे, आपको नीचा दिखाने की हर कोई कोशिश करेगा। तो ये मौका है, इस बार चूकना नहीं चाहिए। चलिएगा, बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।